नमस्कार दोस्तों, सवाद अनोक, हम आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, दिपावली के मोक्से पे आप भुजिया तो घर में जरूर बनाती हो। आज आप इस तरह से भुजिया बना कर देखिये। आपके घर भी एकदम मारकर जैसा क्रिस्पी भुजिया बनकर तयार होगा इस रेसीपी का नाम है भावनगरी भुजिया सबसे पहले एक परात में 500 ग्राम बेसन लेंगे उसमें डालेंगे नमक स्वात के अनुसार थोड़ी सी हल्दी थोड़ी सी हींग और एक चमस लाल मिर्ची पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे चार बड़ा चमस तेल जिसे मैंने गरम कर लिया था अब ये रूम टेंपरेचर में आ गया है एक चमस अजवाईन को हाद से क्रिस्ट करके डालेंगे अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक डो तयार करेंगे दोस्तों डो तयार है अब बुजिया बनाते हैं कि इसके लिए मैं ले रहे हूं यह भुजिया मेकर मैं मेडियम साइज की जाली लगा रहे हूं आप अगर मोटा भुजिया चाते हो मोटी वाली जाली भी लगा सकते हो देखे तेल गरम हो चुका है अब इस तरह भुजिया निकालते हैं दोस्तों भुजिया के लिए तेल एकदम गरम ही होना चाहिए अब दोस्तों भुजिया के लिएफ़ ओंद हैं अबनार लिए झालते हैं खराव और उसके लिए निकालते हैं बाँ कालते हैं अबनार टोस्तों अबनार बाच्वाची सहाँ देखिए बुजया का कलर चेंच हो गए है अब इसे तेल से बाहर निकालेंगे और इसी तरह सारे बुजया बना लेंगे बावनगरी बुजया खाने के लिए तैयार है एकदम क्रिस्पी और एकदम सौफ तो इस दिवाली पे आप भी बनाएए और मार्केर का बुजया अवाइड कीजे अगर आपको मेरी ये रेसी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें